हे हाई हलो नमस्ते फ्रेंज वेल्कम बैक तो दे चैनल सम्तिंग यम्मी कैसे आप सभी बढ़िया है ना तो आज हम देखेंगे कॉलिफ लवर मेती फ्राई की रेसिपी गोबी मेती फ्राई ऐसे एक बार मेती डालकर गोबी बनाईगे नहीं खाने वाले भी शौक से तो ढालकर इसे थोड़ा हलका भून लेंगे जैसे ही प्याल भून जाए अब हम इसमें एक चेमर्च अध्रक्लेसन का पेस्ट अच्छा स्मयल जाने तब आप इसे पका लिए अब हम इसमें डालेंगे ये मेती है बड़ी मेती एक कप है इसे बारे काट कर दो तिन बार पा दालेंगे आदा छोटा चमच लाल मिच पॉडर दालाए और साती एक चमच दनिया पॉडर आप मिर्ची अपने स्वाद के अनुसर कम ज्यादा करिए यह मैंने एक फुलगो भी बना रही है उसके लिए एक कप मेती लिया है तेखे यह फुलगो भी है एक कॉली फ्लोवर रह होगा जिसका मैंने काट कर पानी में हल्दी और नमक दाल कर एक चार पांच मिनट बॉयल कर लिया था पूरा कुट नहीं करना हिलका साफ हो जाएंगे अभी इसे मेती में डाल कर मिलाने के बार अल्रड़ी बॉयल करते वक्त थोड़ा नमक डाला था इसलिए नमक डेखकर इसे च्शे से मिला दी जीए मिल मखस अठिया कर लें यहाndra कड़ेए इसमें सिर्फ भल्पा सब दोब्र आनी का चीटा मारिए एक दो चंब इस सरह सब मारी होगा जो हमारी गोबी है ना वो नीति और मसाले को अच्छ से अकर लेगी ऑर क्या डपकर इसे एक चार-पांच मिनिट कुक कर लीजिए तब तक आप अगर रेस्पी अच्छी लगे तो चैनल को सब्स्राइब कर लीजिएगा देखिए हमारा सब्जी तयार है ऐसे आप बनाई है जटपड बनती है बचों को लंच बॉक्स में भी दे सकते है और रोटी चाहे राइस हो जो दोनों के साथ अच्छी लगती है और क्या सब्जी तयार है इसे एक सर्विंग बॉल में निकाल दीजिए गर्म गरम चावल या रोटी के साथ सब्सक्राइब कीजिए अगर रेस्पी अच्छी लगे तो प्लीज लाइक करें शेयर करें और प्लीज चैनल को सपोर्ट करें थैंक्स फर व